इस समय पूरे विश्व में 100 से अधिक वैक्सीन कैंडिडेट्स हैं जो अलग-अलग ट्रायल की स्टेज पर हैं। भारत के लिए संतोष की बात ये है कि दो ऐसे वैक्सीन कैंडिडेट हैं जो की एंटायरली इंडिजिनस वैक्सीन कैंडिडेट हैं। इसमें एक भारत बायोटेक इंटरनाशनल लिमिटेड की वैक्सीन है और दूसरी मेसर्स केडिला हेल्थ केर की वैक्सीन है। वो होती हैं चुहे पर, वो होती हैं गिनी पिक पर, वो हती हैं रबिट पर. So these studies have already been concluded and the toxicity data in respect of both these vaccines has been shared with the Drugs Controller General of India. Thereafter, the Drugs Controller General of India has permitted these two vaccines to go in for Phase 1 and Phase 2 clinical trials. Phase 1 और Phase 2 clinical trials की जो sites हैं यानि जिन जगों पर वो trial होगा वो finalize की जा चुकी हैं और अब इसको प्रारम्ब होना यानि अभी ये प्रारम्ब नहीं हुआ है. हम आशा करते हैं कि जो selected sites हैं और जो गिवन एप्रूवल है, Drugs Controller General का, उसके आलोप में ये वैक्सीन ट्रायल जल्दी ही प्रारम होंगे और इनके नतीजे जब भी आएंगे हम आपके समख्ष रखेंगे. I.C.M.R., would you like to, just a second please, just a second. I.C.M.R., would you like to supplement something on this? Then we will take your question. Yes. So, as sir correctly said that the whole idea is to have indigenous candidates हमारे पास है, record time में Indian manufacturers ने indigenous candidate एक नई बिमारी के लिए बनाया है. हम लोगे चाहते हैं कि ये vaccine जितनी fast developed होके लोगों के लिए available हो पाय, उतना फास्ट इसको डेवलब कराएं DGICMR के लेटर का इंटेंट था कि साइट्स को बोले की फास्ट ट्रैक करो हमारे पास कैंडिडेट है ऐसा ना हो दाट वी मिस्ट बस और वैक्सीन की देखिए आज ज़रूरत है अगर हम कन्वेंशनल मेथर्ड में जाएंगे बनाने के और दो साल बात वैक्सीन लाएंगे तो उसका कोई फाइदा नहीं है So the entire restless in the government in ICMR इसकी वैक्सीन को फास्ट ट्रैक करिए इसको जल्दी से जल्दी अवेलिबल कराएं हमारे कांट्री के सिदिसन को So the spirit behind the letter was this only